बहुत स्वागत है आप सबका, देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend संतोष संतोषी। और आज के इस खास कार्यक्रम में आपके लिए हम पेश कर रहे हैं पीली सरसों से शनि राहु को बैलेंस करने का नायाब प्रयोग। बैलेंस करें उससे पहले शनि राहु के संबंध में कुछ हटकर जानकारी जो किसी किताब में आपको नहीं मिलेगी। मित्रों, जैसा हमने अपने पिछले कई कार्यक्रम में ये जिक्र किया है कि ग्रह कोई मूर्त रूप में आपके समक्ष नहीं उपस्थित होके कहेगा कि हमारा नाम शनि है, हमारा नाम राहु है, हम पटकने आए हैं, हम देने आए हैं, हम लेने आए हैं, कुछ नहीं कहेगा। हमारे मस्तिष्क पर उस ग्रह के चुंबकीय प्रभाव का असर इस कदर होगा कि हम उन विचारों को क्रियान्वित कर देते हैं। हमारी किसी भी क्रिया के पीछे एक खास ग्रह का एक खास भोग सम्मिलित रहता है। ध्यान से समझिएगा। अब वो क्रिया नहीं कि खाना खाए पेट भर गया, कई बार वो भी क्रिया कुपथ्य खाए ओमेट होना था, तबीयत खराब होना था, खा लिए, असर तो उसका भी है। सेकेंड हाउस, मतलब हर जगह ग्रह इस तरह से पिरोए हुए हैं हमारे जीवन में कि जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती। किसी ने कहा कर्म का फल, हमने कहा कर्म के लिए प्रेरणा कहां से मिली। एक ही क्वेश्चन है जो सारे कर्मशीलों को धराशायी कर देता है। एक क्वेश्चन हमारा है कि कर्म के लिए प्रेरणा, इंस्पिरेशन कहां से मिला। कोई मर्डरर क्यों बना, कोई रेपिस्ट क्यों बना, कोई डकैत क्यों बना? Give me the answer, why, क्यों? पिताजी पुजारी हैं मंदिर के, घंटा बजाते हैं, घंटी बजाते हैं और बच-, बेटवा डाका डालता है, क्यों भाई? इसका किसी भी तर्कशास्त्री और कर्म कुबेर के पास आंसर है ही नहीं, क्योंकि ये चीज हमारे भाग्य से प्रेरित होती है, हमारे भोग से प्रेरित होती है, हमारे प्रारब्ध से प्रेरित होती है। तो मित्रों, हमारे प्रारब्ध के आधार पर दशाओं के द्वारा प्राप्त मानसिक क्रियान्वयन के फल स्वरूप प्राप्त फल को हम भोग कहते हैं।
बहुत सीधा सा अर्थ है। तो जब शनि राहु गोचरवश या दशावश आपको पीड़ित करते हैं तो क्या होता है? यद्यपि शनि राहु पर हमने बहुत सारे कार्यक्रम किए हैं, लेकिन आज कुछ अलग एंगल से हम बताते हैं। व्यवहारिक संसार से इसका फल कनेक्ट करके, हर ग्रह का फल, हर ग्रह का फल हर एंगल पे डिफरेंट होता है। शनि राहु कार्यक्षेत्र में क्या करेंगे, शनि राहु यात्रा के दौरान क्या करेंगे, शनि राहु पत्नी या प्रेमिका, पति या प्रेमी के साथ रहने पे क्या करेंगे, शनि राहु ग्रोसरीज खरीदने के समय में क्या करेंगे, शनि राहु सब्जी मसाला खरीदने के समय में क्या करेंगे। कहां कहां नहीं है ज्योतिष। आप चार अमरूद लिए, चार आम लिए, एक किलो आम खरीदे, एक दर्जन केला, कोई भी फ्रूट लिए और भैया वो सड़ा निकल गया। अब बताओ, और एकदम से चिक्कन मुक्कन था, ऊपर से एकदम समझ में नहीं आया, और लेके आए, जब काट रहे तो उसमें से किया निकल रहा है। किया जानते हैं कि नहीं जानते? <laughs> किए किया हमारे अवधांचल का लैंग्वेज है, अवध क्षेत्र का है हमारा, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, सुल्तानपुर वाला बेल्ट, गोंडा, बहराइच, बलरामपुर वाला बेल्ट, ये किया जानता है आजमगढ़ तक लगभग। खैर पूर्वांचल में तो सभी जानते होंगे, कीड़े को कहते हैं। तो ये क्या था, इसमें क्या कर्म है? अब बोलने वाला बोल देगा कि देख के नहीं लिए। अरे जब देख के ही तो लिए हैं और भीतर निकल गया। बोल देते ना फल वाले भी, अरे भैया हम अंदर घुस के थोड़ी ना देख रहे थे। ये है शनि राहु का असर। सब्जी छोटी निकल गई। तो ये जीवन में हमारे ग्रहों के दशा के आधार पर प्राप्त फल होते हैं। यहां पर बहुत एक व्यापक परिचर्चा हम आप लोगों के साथ कभी करेंगे, आमने सामने बैठ करके। इन चीजों को समझने की आवश्यकता है बहुत गहराई के साथ, इसे बहुत गहराई के साथ समझना होगा। तो शनि राहु रिश्ते में क्या करता है ये समझिए, इसके बाद हम पीली सरसों का प्रयोग बताएंगे। शनि राहु की स्थिति अगर बुरी है तो आपके कलेजा निकाल देने के बाद भी सामने वाला आपके त्याग को नहीं समझता। This is the worst condition in relationship as the result of Saturn and Rahu.
This is the worst situation. कि आपने कलेजा निकाल के रख दिया और सामने वाला कह रहा है अरे क्या कर दिए वो। ये चलिए अब इससे अधिक नहीं बढ़ाएंगे, छह मिनट हो गया, साढ़े छह मिनट। उपाय बता देते हैं। 108 चुटकी पिंच पीली सरसों एक लोहे की कटोरी में रख लें और एक रात सिरहाने रख दें। सुबह बासी मुंह, बिना ब्रश किए, बिना फ्रेश हुए, सुबह बासी मुंह इस कटोरी को जिसमें पीली सरसों 108 चुटकी रखा है, जो सिरहाने था, चाहे सिरहाने बगल में एक टेबल पे रख दीजिए इसे लोहे की कटोरी में, या बेड के नीचे ज़मीन पे रख दीजिए, किसी भी मल्टी स्टोरी में रहते हो। सुबह बासी मुंह बालकनी में छत पर अपने प्रीमाइसेस कवर्ड एरिया के बाहर बालकनी में कर सकते। खुले आसमान के नीचे कपूर की टिकिया से जला दें और जो राख बचे उसे अपने कंठ और नाभि पर लगा लें। किसी भी दिन किसी भी रात किया जा सकता है। ग्रहण, अमावस्या, पूर्णिमा, बसंत पंचमी, नाग पंचमी आदि जैसे विशेष मुहूर्तों पर इसका लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। रात में रखना है, सुबह जलाना है और जली हुई राख का तिलक तुरंत करिए, बिना फ्रेश हुए, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप मस्त होके करिए। मुझे नहीं लगता कि आपकी समझ में कुछ नहीं आया होगा, बहुत क्लियर है। लोहे की कटोरी, 108 चुटकी पीली सरसों रात में सोते समय नीचे रखना है, सुबह नहा करके, माफ़ कीजिएगा, सुबह घर के बाहर जला देना है कपूर से। जली हुई राख को तुरंत टीका लगाइए, बाकी कटोरी धुल दीजिए और रख दीजिए। जब भी लगे कर लीजिए, लगातार 10-20 दिन कर डालिए, हमसे क्या लेना देना है, एक बार करने में फायदा मिल जाएगा। बहुत आभार आप लोगों का। 27, 28, 29 को आप हमसे मिल सकते हैं सीधे डायरेक्ट कलकत्ता में, और इसके बाद कहाँ मिल सकते हैं आप? 7, 8 Pune, 9, 10 Mumbai. Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे।